नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study for UPSC PCS में स्वागत है। आज से हम लोग एक नया चीज़ आपके लिए शुरू कर रहे हैं, वो है डेली करंट MCQ। जो न्यूज़पेपर discussion आता है, अगर हम लोग केवल डिस्कशन डिस्कशन देखेंगे तो आपका पीटी को लेकर आपका सही नहीं हो पाएगा। इसलिए MCQ बहुत ही ज़रूरी होता है कि आप डेली न्यूज़पेपर से जुड़े हुए जो करंट होते हैं उसके MCQ का भी अच्छे से प्रैक्टिस कर लें, अभ्यास कर लें एग्ज़ाम में जाने से पहले। हमारा चैनल कंटेंट के लिए ही है मुख्य रूप से, आपने कभी भी नहीं देखा होगा not a single video. 1500 से ज़्यादा वीडियोज़ हैं अपने चैनल पर, एक भी आपको इस तरह का वीडियो नहीं दिखेगा जिसमें ये होता है कि ज़बरदस्ती का हर दो दिन पर मैं वीडियो बनाऊँ, एग्ज़ाम कब होगा, सिलेबस क्या है, इस तरह का नहीं होता है। जब जिस चीज़ की आवश्यकता होती है वही वो चीज़ अपलोड होते हैं। इसीलिए एक अलग तरह का ट्रस्ट है आप लोगों का इस चैनल के साथ में। उसी के कारण से ये करंट का MCQ मैंने लाया है कि अच्छा कंटेंट आपको और भी दिया जाए। Daily news paper discussion का इसमें MCQ करेंगे हम लोग। नोटिफिकेशन का मैं वेट कर रहा था, लेकिन नोटिफिकेशन में बहुत देर हो गया, इसलिए अब इसको शुरू कर लेते हैं। नवंबर के आसपास तक आपका एग्जाम हो सकता है। बाकी कितनी सीटें आएंगी, क्या आएगी, मुझे नहीं पता, किसी को भी नहीं पता, आयोग को भी नहीं पता है। इसलिए फोकट के वीडियो मत पढ़िएगा, पढ़ने लिखने वाला वीडियो देखिएगा। इसका PDF कहाँ पर मिलेगा? अभी इसका PDF पेड नहीं है, अभी ये फ्री का मिलेगा आपको, अभी ये पेड नहीं है। आने वाले समय में पेड होगा कि नहीं अभी मुझे नहीं पता है, लेकिन फ़िलहाल तो ये पेड नहीं है। आपको ये हमारे ऑफिशियल Telegram चैनल पर मिल जाएगा, Study for UPSC PCS पर। वीडियो के एक दिन बाद आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में PDF मिल जाएंगे। आज का वीडियो तो केवल हिंदी में ही होगा, PDF मैं आपको इंग्लिश में ही दूंगा, लेकिन अगले वीडियो से इस तरफ हिंदी रहेगा और इस तरफ इंग्लिश रहेगा, इसका ज़रूर ध्यान रखिएगा। आज का ये हिंदी में ही होगा। इसमें न्यूज़पेपर discussion के जो टॉपिक थे उसी से MCQ बनाए गए हैं। MCQ का लेवल बहुत हाई भी है, बहुत लो भी है, वन लाइनर भी होंगे और आपको मॉडरेट लेवल के भी मिलेंगे। सवाल अच्छे होंगे, बहुत अच्छे, शानदार होंगे, कुछ सवाल बहुत ही आसान भी होंगे। आप वीडियो को अंत तक देखिएगा और ज़बरदस्ती का मत कीजिएगा कि मैं PDF से कर लूँगा या कर लूँगी, अभी वीडियो क्या देखना, आप नहीं कर पाएंगे, मुझसे लिख कर ले लीजिए। वीडियो देखिए, फिर PDF से रिवाइज कीजिए ताकि याद हो जाए। सवाल शुरू करते हैं बंधु, और टेस्ट नहीं है इसलिए आंसर उसके नीचे ही लिखा हुआ है। डिजिटल हेल्थ केयर आजकल चलन में है, इसके बारे में आपसे पूछा गया है। देखिए क्या पूछा है, सही कथन पर विचार कीजिए, वन और टू, केवल टू, केवल तीन और एक दो तीन, इस प्रकार से आंसर है। यह चिकित्सा देखभाल प्रदान करने की प्रणाली है जो डिजिटल तकनीकों की एक श्रृंखला उपयोग करती है। डिजिटल तकनीकों की एक पूरी चेन का उपयोग किया जाता है। डिजिटल हेल्थ केयर शब्दावली आजकल चर्चा में है। यह मोबाइल स्वास्थ्य यानी कि एम हेल्थ जिसको कहा जाता है, एम हेल्थ कहा जाता है। स्वास्थ्य सूचना प्रौद्योगिकी, हेल्थ से जुड़े हुए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, पहनने योग्य उपकरण, कई सारी चीज़ें मॉनिटर करने के लिए आजकल जो उपकरण पहने जाते हैं, इन सभी को शामिल करके डिजिटल हेल्थ केयर का शब्दावली चर्चा में है।
अगला है कि स्वयं प्रभा डिजिटल हेल्थ केयर का ही एक उदाहरण है। स्वयं प्रभा जो पोर्टल है ये शिक्षा से संबंधित है, न कि डिजिटल हेल्थ केयर से संबंधित है। तो इसका तीसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा बंधुओं, और इसका आंसर हो जाएगा पहला और दूसरा यहाँ पर बिल्कुल सही दिया हुआ है। अगला सवाल है आपका कि state of global air report, state of global air किसके बारे में पूछा गया है? तो वायु प्रदूषण शमन रणनीति के बारे में आपसे पूछा गया है। State of global air report state of global air initiative S G A I द्वारा तैयार की जाती है। गलत कथन आपको पहचानना है, इसमें ध्यान दीजिएगा इस चीज़ों पर। एस जी ए आई स्वास्थ्य प्रभाव संस्थान और एम्स के बीच में सहयोग से इसको तैयार किया गया है। इस रिपोर्ट को किसके किसके बीच से सहयोग से तैयार किया गया है? तो इसमें एम्स सहयोगी नहीं है बल्कि यूनिसेफ सहयोगी है, इसलिए दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो जाएगा। पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि state of global air report state of global air initiative S G A I द्वारा तैयार किया जाता है और ये यूनिसेफ की सहायता से तैयार किया जाता है, इसलिए इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा। इसका दूसरा स्टेटमेंट जो होगा वो गलत हो जाएगा। अगला सवाल है, आपको पता ही होगा कि कुवैत शहर में भीषण आग लग गई थी। कुवैत शहर में आपको पता होगा, और वहाँ पर काफ़ी बड़ी संख्या में जो भारतीय श्रमिक रहते थे उनकी मृत्यु हो गई थी। अब उसी से एक छोटा सा मैंने सवाल बनाया है, देखते हैं आप कितना तेज़ तर्रार है, कितना आपका ऑब्जर्वेशन तेज़ है। आपको जब टॉपिक कोई पढ़ाता हूँ तो आपका ध्यान कहाँ रहता है। कुवैत शहर में भीषण आग लग गई थी, इनमें से कौन सा देश कुवैत की सीमा से नहीं लगता है? ये छोटा सा सवाल आपसे पूछ लिया गया है। यही छोटा सा सवाल आपके एग्जाम में भी रहेगा और वहाँ पर भी इसी प्रकार से पसीने छूटेंगे जैसे अभी छूट रहे हैं आपके। आपको कुछ नहीं सूझ रहा होगा कौन कौन सा देश है इसमें से, मुझे पता है, आपको नहीं पता होगा। ये बताइए, ईरान, इराक, सऊदी अरब और कतर, कौन सा इसका आंसर हो जाएगा? तीसरे का आंसर हो जाएगा इसमें से डी, एक और चार हो जाएगा, यानी कि ईरान हो जाएगा और कतर हो जाएगा जिसकी सीमा कुवैत से लगती है। बाकी इसका, इसका आंसर डी हो जाएगा। सॉरी, इन दोनों की सीमा नहीं लगती है, बाकी इसका आंसर डी हो जाएगा। एक और चार पूछा है कुवैत की सीमा नहीं लगती है तो ईरान और कतर की सीमा नहीं लगती है, बाकी इराक और सऊदी अरब की सीमा लगती है। इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा, इसका आंसर डी हो जाएगा। ध्यानपूर्वक कीजिएगा, मैपिंग के सवाल एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, इसलिए इसको थोड़ा सा ध्यान से तैयार कीजिएगा। हर एक छोटा से छोटा लोकेशन जो चर्चा में है वहाँ से सवाल बनेंगे आपके। ओके, अगले सवाल पर चलते हैं बंधुओं। अगला सवाल है जीसीसी यानी कि गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल जो है खाड़ी सहयोग परिषद के बारे में सवाल, छोटा सा सवाल पूछा गया है। यह सात देशों का एक क्षेत्रीय संगठन है, क्या इसमें सात देश हैं? ध्यान दीजिएगा, इसी प्रकार के सवाल आपके एग्जाम में भी आएंगे। इसका उद्देश्य सही कथन पूछा है, इसका उद्देश्य अपने सदस्य देशों के बीच उनकी क्षेत्रीय सांस्कृतिक निकटता के आधार पर सहयोग, एकीकरण, अंतर संबंध को बढ़ावा देना है। देखिए, जिस प्रकार से मैंने ऊपर वाले सवाल में गलती की ना, नहीं के जगह में है पढ़ लिया था, एग्जाम में भी आपसे छोटी-छोटी ये गलतियां हो सकती है, एक आध क्वेश्चन निपट जाएगा।
इसलिए सबसे पहला काम इस तरह के MCQ सॉल्व करते हुए कि क्या पूछा है, सही है पूछा है कि सही नहीं पूछा है, इसको आपको घेर लेना है, एग्जाम में भी कीजिएगा ये, ठीक है। अगला देखिए क्या है, इसकी स्थापना तब की गई जब जी सेवन अस्तित्व में आया था। कौन सा सही होगा जीसीसी के बारे में? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, केवल और केवल दूसरा ही यहाँ पर सही है। इसमें छः सदस्य हैं, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, ओमान, कुवैत, कतर और बहरीन शामिल है। इसकी स्थापना 1981 में हुई है, 1981 में हुई है। जी सेवन की स्थापना 1975 के आसपास में हुआ है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी इसका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है जिसमें एक स्कीम से जुड़ा हुआ सवाल डाला गया। देखिए पाँच नंबर सवाल क्या है, कौन सा कथन सही है आपको इसमें से बताना है। प्रवासी भारतीय बीमा योजना विदेश में भारतीय प्रवासी श्रमिकों की आकस्मिक मृत्यु या अस्थायी विकलांगता के मामले में पंद्रह लाख रुपए तक का कवरेज प्रदान करती है। सही कथन आपको चुनना है। इसे पंद्रह लाख नहीं दस लाख रुपए होगा, इसलिए पहला स्टेटमेंट तो गलत हो गया। अगला है प्रवासी भारतीय दिवस हर साल आठ जनवरी नहीं नौ जनवरी को मनाया जाता है। ई फ्लो पहल भारत में प्रेषण के प्रवाह को बढ़ावा देने के लिए है। ई फ्लो जिसको इन्वायरमेंट फ्लो कहा जाता है, मैंने डिटेल में आपको पढ़ाया था, इन्वायरमेंट फ्लो कहा जाता है इसको। ये किससे जुड़ा हुआ था? तो गंगा नदी में या किसी भी नदी तंत्र में, किसी भी नदी तंत्र में उस नदी तंत्र के इकोसिस्टम को बनाकर रखने के जितने मिनिमम जल की आवश्यकता पड़ती है उसी को उसका इन्वायरमेंट फ्लो या ई फ्लो कहा जाता है। इसलिए इसका तीसरा स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगा। यहाँ पर स्टेटमेंट डी इसका उत्तर हो जाएगा, स्टेटमेंट डी यहाँ पर सही है। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2024 के बारे में आपको बताना है। इसे यूनिसेफ द्वारा डब्ल्यू एच ओ का सहयोग से जारी किया जाता है। यह रिपोर्ट का सत्रहवां संस्करण है। जी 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 यानी कि ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट एक से दस के बीच में स्कोर प्रदान करता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा सही है ये पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा इसमें से कोई सा भी सही नहीं है, क्योंकि ये सारे के सारे तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हैं। विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है। अगर आप इसमें एलिमिनेशन लगाते तो पहला ही यहाँ पर लिखा है डब्ल्यू एच ओ, तो आप पहला ही गलत अगर कर देते तो तीनों के तीनों गलत हो जाते, आप डायरेक्ट ही ऑप्शन डी पर आ जाते। तो एलिमिनेशन अगर लगाते तो आपको दूसरा तीसरा स्टेटमेंट पढ़ना तक नहीं पड़ता, आपका आंसर निकल कर आ जाता। अगला देखिए क्या है, इस अपनी वार्षिक जो वैश्विक लिंग अंतराल रिपोर्ट का अठारहवां संस्करण जारी किया है, अठारहवां संस्करण जारी किया है। दुनिया भर के 146 अर्थव्यवस्थाओं की रैंकिंग जारी की जाती है इसमें, और इसमें स्कोर को जीरो से वन के बीच में रखा जाता है, जहां पर जीरो का मतलब होता है संपूर्ण समानता है उस देश में पुरुष और महिला के बीच में, और एक का मतलब होता है संपूर्ण रूप से पुरुष और महिला के बीच में असमानता है उस देश में। अगला सवाल है कि वर्तमान में चीता की दो मान्यता प्राप्त उप प्रजातियां हैं, एशियाई चीता और अफ्रीकी चीता। दुनिया में दो प्रजातियां हैं, एशियाई चीता और अफ्रीकी चीता। कोई और भी आपने चीता सुना है क्या? यूरोपियन या अमेरिकन चीता सुना है क्या आपने? चीता केवल अर्धशुष्क घास के मैदान दौड़ने में आसान रहने में ही सक्षम है।
एशियाई चीते केवल ईरान और इराक में पाए जाते हैं। पूछा गया है कौन से कथन गलत हैं यहाँ पर। सेवन नंबर का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी कि पहला जो दूसरा और तीसरा है यहाँ पर ये दोनों गलत हैं, बाकी पहला सही दिया हुआ है। जो चीता होते हैं ये केवल अर्धशुष्क नहीं, अलग-अलग प्रकार के मैदानों में भी पाए जा सकते हैं जहाँ पर वो आसानी से रह सकते हैं, अर्धशुष्क शुष्क इलाकों में भी आसानी से रह सकते हैं। और एशियाई चीता अभी वर्तमान में केवल और केवल ईरान में ही है और ईरान के बाद भारत में उनको बसाया गया, पुनर्वास उनका किया गया है, बाकी इराक वगैरह में वो नहीं रहते हैं। एशियाई चीते केवल ईरान में पाए जाते हैं प्राकृतिक रूप से, अब उनको बसाया जा रहा है तो कूनो पालपुर में बसाया जा रहा है, आपको पता ही होगा मध्य प्रदेश में। चीता अर्धशुष्क घास के मैदान, तटीय झाड़ी, जंगली सवाना, पहाड़ी सहित विभिन्न प्रकार के आवासों में रहने में सक्षम है, सभी जगहों पर वो रह सकते हैं। हाँ, उनके लिए सबसे आइडियल आवास जो माना जाता है वो घास का मैदान माना जाता है। हाल ही मध्य प्रदेश सरकार ने अगले छः महीनों में चीते के लिए नए आवास के रूप में किस स्थान को विकसित करने का निर्णय लिया है? मैंने आपको बताया था कि कूनो पालपुर के अलावा आने वाले समय में एमपी के किस नए जगह पर चीतों को बसाया जाएगा, तो ये है आपका गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य, यहाँ पर इसको बसाया जा सकता है। अगला टॉ-, अगला जो सवाल है ये बहुत ही ज़्यादा चर्चा में था और मैंने आपको पढ़ाया भी था, मैंने आपको समझाया था कि ये नया तकनीक जो है ये आने वाले समय में आपके एग्जाम में भी पूछा जाएगा। B C N N, Bayesian convolution neural network, ये बहुत ही ज़्यादा चर्चा में था। ये किस लिए चर्चा में था, किस उद्देश्य के कारण से चर्चा में था? तो अल नीनो और ला नीनो का पूर्वानुमान लगाने का एक नया तकनीक ढूंढा गया है जिसको बी सी एन एन नाम दिया गया था। मैंने न्यूज़पेपर discussion में आपको पढ़ाया था, इसीलिए इसका उत्तर सी हो जाएगा। अगला सवाल है अल नीनो के बारे में आपको पूछा गया है। अल नीनो के बारे में बहुत ही आसान सवाल है। एलिमिनेशन का उपयोग कीजिए, जहां पर भी दो स्टेटमेंट, तीन स्टेटमेंट, चार स्टेटमेंट, छः से सात स्टेटमेंट तक रहते हैं एग्जामिनेशन में, सात दे देगा, उन सात में से आपको चुनना पड़ेगा, तो वहाँ पर एलिमिनेशन ही सबसे बेस्ट तकनीक होता है। और अगर एलिमिनेशन नहीं लग रहा है तभी उसको पारंपरिक तरीके से सॉल्व कीजिए। यह अटलांटिक महासागर की गतिविधियों की निकटता संबंधित है। अल नीनो तो प्रशांत महासागर से संबंधित है, तो पहला तो कतई गलत हो गया। इस स्थिति के कारण मानसून की वर्षा कम हो जाती है। अल नीनो का मतलब मैंने समझाया था, अल का मतलब अल नीनो अकाल, अकाल से जोड़िएगा, मानसून की वर्षा कम हो जाती है या ज़्यादा हो जाएगी, आप ही मुझे बताइए। यह पश्चिमी जेट स्ट्रीम से संबंधित है, तो दस का आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा सही है? तो केवल दूसरा यहाँ पर सही है, बाकी पहला और तीसरा यहाँ पर बिल्कुल ही गलत दिया हुआ है। अगला सवाल है लोन वुल्फ अटैक के बारे में, आए दिनों न्यूज़पेपर में रहता है और इस प्रकार के सवाल बनाए जा सकते हैं। आपको पूछा गया है कि कौन सा इन तीनों में से सही हो। बड़ा ही आसान सा सवाल था, बहुत ही आसान सवाल था। लोन वुल्फ अटैक आपको पता ही होगा, एक नए तरह का आतंकवादी हमला है ये, जिसमें एक अकेला आदमी जो किसी भी संगठन से जुड़ा हुआ नहीं होता है, वो किसी भी चीज़ को वेपन बनाकर, भले ही एक गाड़ी को ही वेपन बनाकर बीस लोगों को कुचल देगा।
बम, बारूद, बंदूक, किसी भी चीज़ को, छुरा को ही, कुल्हाड़ी को ही, किसी भी चीज़ को पॉइजन ही डाल देगा कहीं सारे जगहों पर। तो अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज में लोन वुल्फ अटैक बहुत सारे देखे गए। फ्रांस के नीस में एक हमला हुआ था जहाँ पर एक I S I S से संबंधित आतंकवादी ने आ, उसने खुद को उस विचारधारा से प्रेरित कर लिया था, उस गुट से जुड़ा हुआ नहीं था बल्कि उस विचारधारा से प्रेरित था और उसने ट्रक लेकर बहुत सारे लोगों पर चढ़ा दी थी। इसी प्रकार से अमेरिका में भी बंदूक लेकर आपने सुना होगा कई सारे जगहों पर अटैक किए जाते हैं। तो एक तरह का क्या है, तो आतंकी हमला होता है। सबसे ख़राब सवाल इस पेपर का यही था, इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला है, आतंकवाद से निपटने संबंधित कौन सा संगठन या संगठन है, इसमें से कौन कौन से संगठन आतंकवाद से निपटने के लिए काम करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ है। पहला है राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय जो है, क्या वो आतंकवादी हमलों से निपटता है? तो देश में जितने भी हमले होंगे, चाहे वो इंटरनल हो चाहे वो एक्सटर्नल हो, सभी में ये संस्था जरूर काम करती है। गृह मंत्रालय बिल्कुल सही, गृह मंत्रालय कई सारी ऐसी एजेंसियां हैं जो आतंकवादी हमले से निपटने के लिए काम करती है। सीबीआई नहीं, सीबीआई का काम आतंकवादी हमलों से निपटना बिल्कुल भी नहीं है। इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी कि एक और दो इसका आंसर हो जाएगा, तीसरा यहाँ पर गलत हो जाएगा। अगला सवाल है, कौन सा अफ्रीकी देश लाल सागर के साथ सीमा बनाता है? ये सवाल आपसे पूछा गया है, छोटा सा आसान सा सवाल है, लेकिन एग्जामिनेशन में यही सवाल कॉम्प्लेक्स हो सकता है। क्यों कॉम्प्लेक्स हो सकता है भाई? क्योंकि ये जो सवाल है एग्जाम में आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि कौन सा लगता है कौन सा नहीं लगता है, मैप याद नहीं आएगा, कोई ट्रिक आप सोचेंगे। देखिए बताइए कौन सा होगा, मिस्र, इथियोपिया, इरिट्रिया, दक्षिणी सूडान। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तेरह का, तेरह का आंसर ए हो जाएगा, तेरह का आंसर एक हो जाएगा, केवल एक और तीन, यानी कि केवल मिस्र हो जाएगा और इरिट्रिया हो जाएगा, जिन दोनों की सीमा लाल सागर के साथ में लगती है। इसका आंसर ए हो जाएगा, एक और तीन हो जाएगा, ए ऑप्शन यहाँ पर था, एक और तीन हो जाएगा। अगला सवाल है, किसी क्षेत्र में पहलों के बारे में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। कृषि क्षेत्र से जुड़े हुए पहल के बारे में आपसे पूछा गया है। देखिए पहला स्टेटमेंट ही इसका गलत हो गया क्योंकि प्रधानमंत्री जी ने इसको जारी नहीं किया अभी। डिजिटल कृषि मिशन 10 जून 2024 को प्रधानमंत्री द्वारा शुरू किया गया था, नहीं, इसको बाद में कृषि मंत्री के द्वारा जारी किया गया था और अभी तत्वाधान में ही था ये जिस समय मैंने ये सवाल बनाया था। सरकार ने भारत डिजिटल कृषि पारिस्थितिक तंत्र रिपोर्ट को अंतिम रूप देने के लिए एक टास्क फोर्स की स्थापना की है, ये तो बिल्कुल सही है। कृषि में राष्ट्रीय गवर्नेंस योजना के तहत में ध्यान से सुनिएगा इसको, कृषि क्षेत्र में आधुनिक तकनीकों का उपयोग करने के लिए केवल राज्यों को धन जारी किया जा रहा है, नहीं बिल्कुल नहीं, राज्य केंद्र शासित प्रदेशों को भी धन जारी किया जा रहा है। केवल राज्यों को ही नहीं बल्कि देश में जितने भी यूटी हैं उन सभी को भी शामिल करने की बात इसमें की गई थी, इसलिए इसका आंसर डी हो जाएगा। एक और तीन यहाँ पर गलत है, गलत कथन पूछा गया था, दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल ही सही दिया हुआ है। हाल ही में कावली पुरस्कार चर्चा में है, इसके बारे में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। यह खगोल, भौतिकी, तंत्र, तंत्रिका विज्ञान, नैनो विज्ञान से संबंधित है। यह केरल में वल्लम कल्ली नौका दौड़ से संबंधित है। इसका नाम नॉर्वेजियन आयरिश वैज्ञानिक फ्रेड कावली के नाम पर रखा गया था। इसका आंसर क्या हो जाएगा? कावली पुरस्कार मैंने आपको समझाया था, द हिंदू इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड में रहता है ये। इसका आंसर सी हो जाएगा। पहला यहाँ पर क्या है, तो पहला सही है। कावली पुरस्कार का नाम नॉर्वेजियन अमेरिकी व्यवसायी परोपकारी फ्रेड कावली के नाम पर रखा गया था।
और ये जो है सवाल, इसको ज़रूर विशेष रूप से ध्यान रखिए। जो कावली पुरस्कार है इसको माना जा रहा है कि नोबेल पुरस्कार के समतुल्य स्थापित हो जाएगा आने वाले समय में ये, इसलिए इसका पहला सही है, बाकी दूसरा तीसरा यहाँ पर गलत था। और एक और यहाँ पर मिस्टेक है, प्रिंट में, टाइप में मिस्टेक है, ये सवाल यहाँ पर प्रिंट हो गया है। दरअसल में है कि खीर भवानी कश्मीर के बारे में आपको बताना था। खीर भवानी मंदिर, खीर भवानी का मेला का आयोजन किया जाता है, कश्मीरी पंडितों का सबसे शानदार मेला माना जाता है इसको। इसके बारे में आपसे सवाल पूछा गया है कि यह देवी वैष्णो देवी को समर्पित है और कारकोट सम्राट ललितादित्य मुक्तापीठ ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था तो और यह कश्मीरी हिंदुओं के लिए पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक है। तो खीर भवानी जो है इसको बड़ा ही अद्भुत माना जाता है। ये कश्मीरी हिंदू जो बचे खुचे हुए हैं या देश भर में भी जो जहाँ पर रहते हैं वो यहाँ पर इकट्ठा होते हैं और इसको बड़ा ही भाव के साथ वो मनाते हैं। देखिए इसका आंसर हो जाएगा पहला और दूसरा सही है, पहला और दूसरा सही है। कौन सा इसमें गलत पूछा गया तो पहला और दूसरा यहाँ पर गलत है, तीसरा स्टेटमेंट यहाँ पर सही होगा। वैष्णो देवी को समर्पित नहीं है बल्कि माता खीर भवानी मंदिर राघान्या देवी, ये देवी ही हैं जिनको दरअसल में कश्मीरी हिंदू जो हैं वो पूजा पाठ करते हैं इनकी। जम्मू कश्मीर का महाराजा प्रताप सिंह और महाराजा हरि सिंह ने मंदिर के निर्माण और जीर्णोद्धार में योगदान दिया था, इसका नाम जरूर ध्यान रखिएगा। बाकी ललितादित्य को सबसे अच्छा शासक माना जाता है कश्मीर का। कश्मीर का सबसे अच्छा शासक किसको माना जाता है? ललितादित्य को माना जाता है। और बाकी जैनुल आबदीन जैसे शासक जो हुए हैं उनको भी कश्मीर में अच्छा माना जाता है, लेकिन ललितादित्य जो हैं इसको सबसे महान शासक कश्मीर का माना जाता है। अगला सवाल है जी सेवन देशों के बारे में है। आपको जी सेवन के बारे में बताना है कि कौन सा कथन सही है। यह रूस सहित सात विकसित देशों का एक समूह है। रूस को तो बाहर कर दिया गया था, तो पहला तो गलत ही हो गया भाई। आगामी जी सेवन शिखर सम्मेलन की मेजबानी इटली द्वारा की जाएगी, इटली द्वारा कर ली गई है, तो दूसरा तो सही हो जाएगा। भारत इस समूह का सदस्य देश है, भारत इसका सदस्य देश नहीं है। कौन कौन से इसके सदस्य हैं तो ध्यान में रखना है, इसको याद रखना है। सातों के सातों नाम आपको याद होने चाहिए। यूपीएससी ने जी ट्वेंटी में कितने सदस्य हैं, कौन कौन सदस्य हैं, यूपीएससी पीटी 2020 में पूछ लिया था। जी ट्वेंटी के सभी सदस्यों के नाम में से पूछ लिया था, तो आपको इसको ध्यान में रखना है कि जी सेवन में कौन कौन से हैं। एशिया से कौन है ये भी ध्यान दीजिएगा, जापान है यहाँ पर एशिया से। बाकी Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और यूएस हैं किसके, तो जी सेवन के मेंबर। पहले जी एट था ये, 2014 में, 2014 में जब रूस ने क्रीमिया पर कब्जा कर लिया तो रूस को उसके बाद से जी एट से हटा दिया गया और इसका नाम जी सेवन पर गया था। तो ये छोटे-छोटे फैक्ट जो हैं एग्जाम में हो सकता है आप भूल जाएं। अगला सवाल, हाल ही में अबू मूसा खबरों में रहा था, ये क्या है? अबू मूसा क्या है भाई? खबरों में रहा था, मैंने आपको पढ़ाया भी था कि अबू मूसा को ध्यान में रखिएगा, ये पूछा जा सकता है आपसे। बताइए मुझे क्या है ये?
आतंकवादी है, विवादित द्वीप है, अफगानी अफगानिस्तान में तालिबान शासक का प्रमुख है, उपरोक्त में से कोई नहीं थे। आपको मैंने बताया था कि एक विवादित द्वीप है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज के पास में है, हॉर्मोज की जलसंधि के पास में है। यहाँ पर ईरान है और यहाँ पर कौन सा देश है? यूएई। इन दोनों के बीच में आबू मूसा द्वीप को लेकर विवाद है। 1971 में इस पर ईरान ने कब्जा कर लिया था। यूएई की सरकार भी इस पर दावा करती है। आबू मूसा द्वीप जो है इसको लेकर विवाद है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। इसका आंसर बी हो जाएगा। ईरान और यूएई के बीच विवाद है, इसके बारे में निम्नलिखित कथनों विचार की। देखिए क्या है पहला कि विवाद ग्रेटर टुनुब, लेसर टुनुब और आबू मूसा द्वीप को लेकर है। आपसे इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि ग्रेटर टुनुब, लेसर टुनुब, अरेबियन भाषा के शब्द हो सकते हैं ये सब, इसीलिए आपको इस प्रकार के लग रहे हैं ये, बस याद रख लीजिए इसको कृपया करके। और आबू मूसा द्वीप को लेकर विवाद है। ये जिब्राल्टर जलडमरू के पास है, तो अभी मैंने आपको समझाया कहाँ पर है ये, तो ये है आपका स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज जल संधि के पास में, हॉर्मूज कहा जाता है उसको, हॉर्मूज जल संधि। चीन और ईरान द्वारा अपनी संप्रभुता का एक संयुक्त बयान जारी किया गया, नहीं, चीन और यूएई ने मिलकर, चीन और यूएई ने मिलकर इन द्वीप समूहों को संप्रभुता को लेकर संयुक्त बयान जारी किया था, जिसके कारण से बहुत ज़्यादा विवाद उत्पन्न हो गया था। और इसीलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा पहला ये यहाँ पर सही है, बाकी दूसरा तीसरा यहाँ पर गलत है। आबू मूसा, ग्रेटर टुनुब और लेसर टुनुब द्वीपों की संप्रभुता के बारे में चीन और यूएई द्वारा संयुक्त रूप से बयान जारी किया गया था, इसके कारण से ईरान बौखला गया था। और ये ईरान संयुक्त अमीरात के बीच छोटे विवादित द्वीप हैं जो फारस की खाड़ी में होर्मुज जल डमरू मध्य के प्रवेश द्वार के पास में स्थित है, और इसको जरूर ध्यान रखिएगा। मैंने इसका लोकेशन भी करवाया था आप लोगों को, मैंने लोकेशन भी दिखाया था मैपिंग पर कि कहाँ पर है ये, और ये अभी आप भूल गए। अगला है ग्रेटर टुम्ब, लेसर टुम्ब और आबू मूसा द्वीप में से कौन सा सबसे पूर्वी द्वीप है? इन तीनों द्वीप के बारे में बताइए। इन तीनों द्वीप को क्रम में लगाना है आपको। सबसे पूर्वी कौन सा है और सबसे इधर का द्वीप कौन सा है, कौन सा कथन सही हो जाएगा? सबसे पूर्वी है इसमें से ग्रेटर टुम्ब है सबसे पूर्व में, उसके बाद से लेसर टुम्ब आता है, फिर जाके आबू मूसा द्वीप आता है। इसको ध्यान में रखिएगा। अगला सवाल, हाल ही में ट्रूनेट खबरों में था। ट्रूनेट मैंने ये भी करवाया है, ट्रू मैंने जो करवाया उसी से सवाल बनाया गया ये गुरु। ट्रूनेट जो चर्चा में था ये क्या है, मैंने आपको करवाया था। स्वदेशी रूप से विकसित टीबी डायग्नोस्टिक टूल है। इसे एम्स दिल्ली और राष्ट्रीय क्षय रोग संस्थान द्वारा विकसित किया गया है। इस परीक्षण के तहत रोगी के मूत्र के नमूने से बैक्टीरिया निकाला जाता है। उपरोक्त में से कौन सा कथन गलत है ये आपको बताना है। इक्कीस का आंसर क्या हो जाएगा? दूसरा और तीसरा यहाँ पर गलत है। ट्रूनेट को गोवा स्थित मॉल, मोल बायो डायग्नोस्टिक द्वारा विकसित किया गया था। यह एक पॉलीमरेज चेन रिएक्शन पीसीआर कोरोना विधि के लिए पीसीआर तकनीक उपयोग किया गया था, आधारित परीक्षण है। और टीबी बैक्टीरिया का डीएनए रोगी से एकत्र किए गए थूक के नमूनों से निकाला जाता है, गले से निकाला जाता है। और यह परीक्षण प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल केंद्र में आसानी से और लागत प्रभावी ढंग से किया जा सकता है। मैंने आपको बताया था कि टीबी का जांच करने का सबसे अच्छे टूल में से एक माना जा रहा है इसको। क्यों माना जा रहा है इसके? क्योंकि इसका उपयोग कहीं पर भी आसानी से किया जा सकेगा, छोटे से हेल्थ सेंटर पर भी इसका उपयोग किया जा सकेगा। ट्रूनेट विधि क्या है? हाल ही में गोवा स्थित मोल बायो डायग्नोस्टिक द्वारा विकसित किया गया टीबी के जांच करने का एक पीसीआर आधारित पॉलीमरेज चेन रिएक्शन आधारित एक परीक्षण की तकनीक है, जिसमें थूक के जांच के द्वारा कुछ समय में ही टीबी का स्पष्ट रूप से पता चल जाता है और इसको भारत में ही विकसित किया गया है। इसलिए इसका आंसर आपको क्या हो जाएगा? तो बी इसका आंसर हो जाएगा। हरित धारा से आप क्या समझते हैं? तो यह मवेशी से मीथेन के स्तर को कम करने से संबंधित है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर ने एंटी मिथेनोजेनिक फीड सप्लीमेंट हरित धारा यानी कि पशुओं के लिए इस प्रकार का आहार जिससे पशुओं का मीथेन का उत्सर्जन कम हो जाएगा, उसी को हरित धारा नाम दिया गया है। इसको जरूर ध्यान में रखिएगा। ये 17 से 20 परसेंट तक मीथेन का उत्सर्जन कम कर देता है। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है। इसका आंसर डी हो जाएगा। हाल ही में बिहार कैबिनेट ने बिहार के लिए विशेष श्रेणी का दर्जा की मांग करते हुए एक प्रस्ताव पारित किया है। विशेष श्रेणी के दर्जे के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह दर्जा संविधान के भाग 20 के तहत प्रदान किया गया है। पहली बार इसे 1969 में जम्मू कश्मीर, असम और नागालैंड को दिया गया था। अब तक 12 राज्य विशेष श्रेणी का दर्जा प्राप्त कर चुके हैं। निम्न से कौन सा कथन गलत है, ये पूछा गया है आपसे। 24 का उत्तर क्या हो जाए? इसका उत्तर हो जाएगा ए, यानी कि पहला और तीसरा यहाँ पर बिल्कुल गलत है। संविधान में विशेष राज्य को लेकर कोई प्रावधान इस तरह का नहीं किया गया था और इसलिए ये गलत है। पहला तो गलत ही हो जाएगा। और 12 नहीं 11 विशेष राज्य हैं वर्तमान में, और जम्मू कश्मीर असम को दिया गया था, ये यहाँ पर सही है। देखिए यहाँ पर क्या है कि संविधान में स्पेशल राज्य के लिए कोई प्रावधान नहीं है। यह वर्गीकरण बाद में 1969 में पाँचवें वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर किया गया था। असम, नागालैंड, हिमाचल, मेघालय, मणिपुर, सिक्किम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, उत्तराखंड और तेलंगाना सहित वर्तमान में 11 राज्य ऐसे हैं जिनको विशेष श्रेणी का दर्जा दिया गया है। ध्यान में रखिएगा, दक्षिण भारत में तेलंगाना राज्य ऐसा है जिसको विशेष श्रेणी का दर्जा मिला हुआ है। अगला सवाल है आपका सतनामी विद्रोह के बारे में। सतनामी विद्रोह के बारे में पूछा जा रहा है आप। मैंने आपको करवाया था सतनामी विद्रोह। दरअसल में हाल फिलहाल में सतनामी संप्रदाय जो था बहुत ज़्यादा चर्चा में आ गया था और इसी के कारण से मैंने आपको न्यूज़पेपर discussion में इसके बारे में करवाया था। ये मथुरा के पास किसानों और ब्रिटिश अधिकारियों के बीच में हुआ था ये विद्रोह।
सतनामी संप्रदाय की स्थापना सोलह सत्तावन में वीरभान ने की थी। उनके धार्मिक ग्रंथ वेदांत सूत्र और श्रीमद् भगवद गीता थे। तो 25 का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर बी हो जाएगा। केवल यहाँ पर दूसरा सही है, पहला और तीसरा यहाँ पर बिल्कुल गलत दिया हुआ है। सतनामी विद्रोह सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में मथुरा के पास में नारलौल नामक स्थान पर किसानों और मुगलों के बीच में युद्ध हुआ था। मुगलों के खिलाफ विद्रोह था सतनामियों का। मुगलों के खिलाफ सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में औरंगजेब जब शासक था। धार्मिक संप्रदाय है, सतनामी नामक धार्मिक संप्रदाय ही है वर्तमान में, और इनके धार्मिक ग्रंथ को पोथी कहा जाता है। ये भी मैंने जोर देकर आपको समझाया था कि इस प्रकार का सवाल पूछा जाता है, इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा। इनके धार्मिक ग्रंथ को पोथी कहा जाता है और वीरभान ने ही सतनामी संप्रदाय की स्थापना सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में की थी। जरूर ध्यान रखिएगा, आज भी ये संप्रदाय जो है ये काफ़ी धन बल में मजबूत संप्रदाय माना जाता है। अगला टॉपिक देखिए क्या है। अगला सवाल भारी धातु के बारे में सवाल पूछा गया है। हेवी मेटल्स होते उनके बारे में पूछा गया है और बहुत बार मैंने करवाया है। जब तक सवाल ना करो टॉपिक क्लियर नहीं होता है भाइयों बहनों, तो इसलिए ध्यानपूर्वक सवालों को ज़रूर कर लीजिएगा, बार बार करिएगा। कंटेंट मैं देने की कोशिश करता हूँ, कंटेंट ही सहारा होता है अगर आपको यूट्यूब वगैरह पर कुछ करना है तो। आ, ठीक है, स्टार टीचर्स नहीं होते हैं, स्टार कंटेंट होता है। स्टार टीचर जहाँ पर होते हैं वहाँ पर कुछ भी कंटेंट आपको परोस देंगे, आप टीचर के नाम पर उसको देख लेंगे। लेकिन जहाँ पर कंटेंट अच्छा होता है वहाँ पर टीचर नहीं, कंटेंट मायने रखता है। कंटेंट हमारा अच्छा है और मुझे भी पता है कि अच्छा है, और इस तरह का किसी के पास अभी वर्तमान में तो नहीं है, इसलिए इसको ध्यानपूर्वक कीजिए, लाभ उठाइए इसका। पीडीएफ भी आपको मिलेगा, उसको भी रिवाइज कर लीजिएगा ताकि आपका कंप्लीट हो जाए करेंट। ठीक है, बिना MCQ के करेंट नहीं होता है। भारी धातुओं के परमाणु संख्या 20 से अधिक है, परमाणु घनत्व इनका 5 ग्राम सेंटीमीटर क्यूब से अधिक है। कृषि और धातु कर्म उद्योग के कारण भारी धातु प्रदूषण बढ़ गया है। मेटलर्जी और एग्रीकल्चर के कारण से इसका पोल्यूशन बढ़ गया है क्या? भारी धातुएं पौधे, जानवरों, पर्यावरण में कम अवधि के लिए बनी रहती हैं, कम अवधि के लिए बनी रहती हैं क्या? इसी प्रकार के छोटे छोटे शब्द आपको एग्जाम में फंसा देंगे। बताइए मुझे 26 का आंसर कौन सा सही है, ये पूछा गया है आपसे। 26 का आंसर हो जाएगा पहला और दूसरा सही है यहाँ पर, और तीसरा गलत है। तीसरा क्यों? क्योंकि ये लंबी अवधि तक बने रहते हैं, छोटे से स्टेटमेंट के कारण से आपका गलत हो जाता है, एक वर्ड के कारण से ये लंबी अवधि तक पर्यावरण में और जीव जंतुओं बने रहते हैं, जिसके कारण से इनको बड़ा ही खराब माना जाता है। जैसे आर्सेनिक, कैडमियम, क्रोमियम, तांबा, सीसा, मैंगनीज, पारा, यही सब होते हैं। ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं रखेंगे, मात्र 35 मिनट का रखेंगे। ओके, पंडित राजीव तारनाथ का हाल ही में निधन हो गया, उनके बारे में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। वे एक प्रमुख तार वाद्य यंत्र वादक थे। वे कर्नाटक संगीत से जुड़े थे। उन्होंने लंबे समय तक ऑल इंडिया रेडियो पर प्रस्तुति दी थी। पंडित राजीव तारनाथ जिनका निधन हो गया था, मैंने आपको करवाया था इनके बारे में। आर्ट एंड कल्चर से जुड़े हुए हैं, महान कृति माने जाते हैं देश के।
सत्ताईस का आंसर क्या हो जाएगा? सत्ताईस का कौन सा गलत है? तो केवल दूसरा यहाँ पर गलत है, बाकी पहला और तीसरा बिल्कुल ही सही है। यहाँ कर्नाटक संगीत से इनका कोई संबंध नहीं है, इसीलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पहला और तीसरा बिल्कुल सही है, दूसरा यहाँ पर गलत दिया हुआ है। ओके, अगला है एमपी लैड स्कीम के बारे में बताना है। ये यूपीएससी में कई बार पूछा गया है, पीसीएस में भी पूछा जाएगा। यह नौवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान शुरू की गई केंद्रीय क्षेत्र की योजना है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम है ये। संसद आदर्श ग्राम योजना इस योजना से बाहर एक अलग योजना है। नोडल जिला प्राधिकरण कार्यान्वयन के लिए जिम्मेदार होता है। कौन सा कथन सही है इसके बारे में ये आपसे पूछा गया है। अट्ठाईस का आंसर क्या हो जाएगा? अट्ठाईस का आंसर हो जाएगा सी, केवल तीसरा यहाँ पर शुरू सही है, बल्कि इसकी शुरुआत जो है वो आठवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान 1993 ईस्वी में किया गया था। कृपया इसको ध्यान में रखें। जून 2016 में एमपी लैड निधि का उपयोग स्वच्छ भारत अभियान, सुगम्य भारत अभियान, वर्षा जल संचय के माध्यम से और सांसद आदर्श ग्राम योजनाओं से इसको जोर दिया गया कि संसद महोदय को जो पाँच करोड़ रुपए मिलते हैं अपने तरीके से अपने क्षेत्र में खर्चा करने के लिए, उसको इन योजनाओं के माध्यम से भी किया जा सकता है, जिसमें संसद आदर्श ग्राम योजना हो गया, वर्षा जल संचय में भी खर्च कर सकते हैं। इसका ज़रूर ध्यान रखिएगा, इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला सवाल है आपका कि लोकसभा अध्यक्ष के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह पद स्वतंत्र भारत के पहले आम चुनाव के परिणाम के बाद लागू हुआ था। लोकसभा अध्यक्ष के बारे में पूछा गया है। आमतौर पर विपक्षी दल का सदस्य अध्यक्ष चुना जाता है। अध्यक्ष का चुनाव लोकसभा सदस्यों के साधारण बहुमत से होता है। कौन सा कथन गलत है यहाँ पर? तो इसका आंसर हो जाएगा पहला और दूसरा बिल्कुल ही गलत है, बाकी यहाँ पर सही दिया हुआ है। भारत में राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के पद उन्नीस सौ इक्कीस में भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के प्रावधानों के तहत बनाए गए। उस समय ही अध्यक्ष और उपाध्यक्ष क्रमशः राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति कहा जाता था। यह प्रथा उन्नीस सौ सैंतालीस तक जारी रही। आमतौर पर सत्तारूढ़ दल का सदस्य अध्यक्ष चुना जाता है और साधारण बहुमत ही चाहिए अध्यक्षों को चुनने के लिए। पचास परसेंट प्लस वन का जो हमें बहुमत ही चाहिए होता। लोक लेखा समिति वगैरह का जो आपने नाम सुना है वो सब भी उन्नीस सौ उन्नीस एक्ट के बाद ही आए। उन्नीस सौ इक्कीस के आसपास में ये सब आपको आते हुए दिखेंगे, इसीलिए उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट को इतना ज़्यादा महत्व दिया जाता है। अगला सवाल है बंधुओं कि लोकसभा के उपाध्यक्ष के बारे में आपको बताना है। लोकसभा के अध्यक्ष के चुनाव के बाद उपाध्यक्ष का चुनाव भी लोकसभा द्वारा ही किया जाता है। लोकसभा के अध्यक्ष की तरह उनके चुनाव की तारीख भी राष्ट्रपति द्वारा तय की जाती है। अध्यक्ष के विपरीत उपाध्यक्ष विपक्षी दल से होता है। कौन सा कथन सही है ये पूछा गया है आपसे। तो तीस का आंसर हो जाएगा पहला और तीसरा यहाँ पर सही दिया हुआ है, दूसरा यहाँ पर गलत है।
उपाध्यक्ष के चुनाव की तारीख अध्यक्ष द्वारा तय की जाती है। अध्यक्ष के चुनाव की तारीख राष्ट्रपति द्वारा तय की जाती है। इसीलिए यहाँ पर दूसरा स्टेटमेंट जो था ये गलत था। आपको देखने में भले ही ये आसान बहुत लग रहा होगा ये सवाल, लेकिन एग्जाम में आए तो यही सवाल आपके पसीने छुड़ा सकता है, क्योंकि एग्जाम का प्रेशर बहुत ही अलग होता है बंधुओं, आपको पता भी होगा अगर आपने दिया होगा तो। आसान से आसान सवाल एग्जाम में कठिन क्यों हो जाते हैं? क्योंकि वहाँ पर प्रेशर हद से ज़्यादा होता है। इसलिए ध्यानपूर्वक लगाइए। प्रेशर कम क्यों होगा? अगर आप खूब पढ़ के जाएंगे तो प्रेशर ऑटोमेटिक कम हो जाएगा, कॉन्फिडेंस जैसे जैसे बढ़ेगा। न्यू कैलेडोनिया के बारे में निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए। यह पूर्वी प्रशांत महासागर में स्थित है। इसके निकटवर्ती द्वीप वनातु, फिजी और नाउनू है, नौरू है। कोरल सागर न्यू कैलेडोनिया और पापुआ न्यू गिनी के बीच में ही स्थित है। न्यू कैलेडोनिया के बारे में पहला कथन जो है यहाँ पर गलत दिया हुआ है। पूर्वी प्रशांत सागर नहीं बल्कि दक्षिणी प्रशांत सागर में स्थित है ये। बाकी दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर बिल्कुल सही दिए हुए हैं। अगला सवाल है यहाँ पर आरबीआई के आकांक्षात्मक लक्ष्यों के बारे में कौन सा कथन सही है? तो पूंजी खाता उदारीकरण और आईएनआर अंतर्राष्ट्रीयकरण। आकांक्षात्मक लक्ष्य मतलब आने वाले समय में जो आरबीआई अपने लक्ष्यों को तय करेगा उसके बारे में। डिजिटल भुगतान प्रणालियों का सार्वभौमिकरण, सभी तक पहुंचाना, भारत के वित्तीय क्षेत्र का वैश्वीकरण करना, भारत का फाइनेंशियल क्षेत्र का ग्लोबलाइजेशन कर देना, क्या ये आरबीआई की आकांक्षा है? जलवायु परिवर्तन संबंधी पहल, क्या आरबीआई में जलवायु परिवर्तन संबंधी पहल का भी भाई इंटीग्रेट किया गया है उसके साथ में? तो इसका आंसर हो जाएगा डी। ये सभी ऐसे लक्ष्य हैं जो आरबीआई आने वाले समय में इन सभी चीज़ों पर काम करने वाला है। आकांक्षात्मक लक्ष्य हैं उसके कि पूंजी खाता का उदारीकरण किया जाए और जो भारत की करेंसी है उसका अंतर्राष्ट्रीयकरण किया जाए। डिजिटल भुगतान प्रणाली का सार्वभौमिकरण यानी कि उसका यूनिवर्सल, उसका हम उपयोग कर सकें, सभी जगहों पर उपयोग कर सकें। भारत के वित्तीय क्षेत्र जो है उसका ग्लोबलाइजेशन किया जाए। जलवायु परिवर्तन संबंधी जो पहल हैं उस पर भी ध्यान दिया जाए, क्योंकि इस तरह के करेंसी जारी करना जिससे क्या हो कि भाई ग्लोबल जो पेपर वगैरह की खपत है उसको भी रोक लगाना, और ग्लोबल जो जलवायु परिवर्तन से जुड़े हुए प्रोजेक्ट होंगे या उनके वित्त पोषण को लेकर भी काम करना, ये आरबीआई का भी लक्ष्य में इसको रखा गया है। अगला सवाल है ट्रिफिन दुविधा से आप क्या समझते हैं? ट्रिफिन जो दुविधा है ये बहुत ज़्यादा चर्चा में था, इसके बारे में पूछा गया है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? यह मौद्रिक मुद्दों से संबंधित संघर्ष का वर्णन करता है ट्रिफिन। ट्रिफिन दुविधा किसी देश की घरेलू मौद्रिक नीति लक्ष्यों और अंतर्राष्ट्रीय रिजर्व मुद्रा जारीकर्ता के रूप में इसकी भूमिका के बीच में संघर्ष का वर्णन करती है। इसे भारत के घरेलू अर्थव्यवस्था में स्थिरता बनाए रखने और रुपए के वैश्विक मांग को पूरा करने के बीच संघर्ष के रूप में देखा जा सकता है। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। आप भी सोच रहे होंगे तैंतीस मिनट में तैंतीस सवाल ही क्यों कर पाए हैं हम, क्योंकि स्टेटमेंट वाले सवाल हैं बंधुओं, वन लाइनर नहीं है कि मैं सीधा सीधा करा करा के भाग जाऊंगा। स्टेटमेंट वाले में सभी स्टेटमेंट पढ़ने पड़ते हैं। ओके, अगला सवाल देखिए क्या है।
हाल ही में मालावी खबरों में रहा, इसकी सीमा से कौन से देश जुड़ते हैं? मालावी खबरों में था, मालावी के बॉर्डर के बारे में आपसे पूछा गया है। देखिए क्या है, जाम्बिया, तंजानिया, जिम्बाब्वे, मिस्र, कौन से देश से सीमा लगाते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा एक और दो, यानी कि जाम्बिया और तंजानिया जो हैं इनकी सीमा मालावी से लगती है। इसका आंसर ए हो जाएगा। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी केवड़िया, जो केवड़िया है गुजरात में, केवड़िया, संयुक्त राष्ट्र महासचिव के साथ द्विपक्षीय बैठक की। प्रतिमा के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रतिमा के बारे में आपको विचार करना है। यह 170 मीटर की ऊंचाई के साथ दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है। कौन सा? तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के बारे में पढ़ा तो होगा ही आपने, आप भूल गए होंगे। यह नर्मदा नदी के पास में स्थित है। इसका उद्घाटन मोदी जी द्वारा 31 अक्टूबर 2017 को किया गया था। कौन से कथन सही है यहाँ पर? तो केवल दूसरा ही सही है, बाकी यहाँ पर पहला तीसरा गलत है। बताइए स्टैच्यू ऑफ यूनिटी कितना चर्चा में रहता है, हर दूसरा आदमी घूमने फिरने वहाँ पर चला जाता है और आपको उसके हाइट के बारे में नहीं पता, उसके बारे में स्टेटमेंट आप गलत कर रहे हैं। 31 अक्टूबर 2018 को प्रधानमंत्री जी ने उद्घाटन किया था। ये अगर एग्जाम में गलत हो जाता तो कितना अफसोस होता आपको कि ये तो आसान टॉपिक था। और ये 170 मीटर नहीं बल्कि एक सौ बिरासी मीटर ऊंची है, एक सौ बिरासी मीटर ऊंची रखी गई है इसको। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? बी यहाँ पर उत्तर हो जाएगा। दूसरा सही है, बाकी पहला तीसरा गलत दिया हुआ था। मिशन लाइफ है, ये आज का आखिरी सवाल होगा। इसके बाद के सवाल हैं उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कर लेंगे और पीडीएफ आपको एक से दो दिन बाद आपको हमारे चैनल पर Study for UPSC PCS पर मिल जाएगा। ठीक है, अगर मैं नहीं दूं दो दिन बाद तो मुझे याद दिला दीजिएगा। बाकी कल सवाल हम लोग निपटा लेंगे इसके बाकी के सवाल। इसे एक नवंबर 2021 को ग्लासगो में कॉप 26 में लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य प्रकृति के साथ सामंजस्य वाली जीवन शैली को अपनाना है। फ्रांस ने 5 जून 2023 को लाइफ ग्लोबल मूवमेंट को लॉन्च किया। उपरोक्त में से कौन सा कथन गलत है? मिशन लाइफ प्रधानमंत्री मोदी जी का सपना वाला प्रोजेक्ट में से एक है, उनका ड्रीम प्रोजेक्ट में से एक है मिशन लाइफ। खूब चर्चा करते हैं वो इसकी। बताइए इसके बारे में कौन सा सही होगा? केवल तीन यहाँ पर गलत है, केवल तीन यहाँ पर गलत है। देखिए यहाँ पर क्या है कि जो है भारतीय प्रधानमंत्री द्वारा एक नवंबर 2021 को ग्लासगो में कॉप 26 में लाइफ को एक जन आंदोलन के रूप में शुरू किया गया था। 5 जून 2022 को विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर लाइफ वैश्विक आंदोलन शुरू करके भारत ने ही विजन का विस्तार किया है, बल्कि फ्रांस ने नहीं, भारत ने ही इसको अब ग्लोबल रूप में लॉन्च किया है। ग्लोबल स्तर पर मिशन लाइफ यानी कि आपका लाइफ स्टाइल ऐसा हो जो इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो। तो आई होप आपको वीडियो हमारा नया इनिशिएटिव पसंद आया होगा। ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिएगा, ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा ताकि वीडियो ग्रो करे तो मैं आपके लिए और भी अच्छे कंटेंट ला सकूं। ठीक है, पढ़िएगा अच्छे से, कहीं पर किसी सवाल में डाउट हो तो भी मुझे बताइएगा। नेक्स्ट से हम लोग हाफ हाफ कर लेंगे, यानी कि एक तरफ हिंदी एक तरफ इंग्लिश करने की पूरी कोशिश करूंगा मैं।
किसी भी भाषा के बच्चे होंगे उनको कोई दिक्कत नहीं होगा। बाकी इसका पीडीएफ मैं इंग्लिश में भी दूंगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जुड़ जाइए उस पर टेलीग्राम पर, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। अभी तो ये कॉस्ट नहीं है, फ्री ही है। आगे अभी का पता नहीं मुझे कॉस्ट होगा कि नहीं, क्योंकि इसको बनवाने में कॉस्ट लगता है, इसलिए। ओके, चलिए कोई बात नहीं, देखते हैं कब तक सही रहता है। Thank you so much आप सभी का।